मकर रासी वालों का आजी का रासी फल यानी की 4 मई 2020 का रासी फल तो जैसे आराम दोस्तों आईए आज के बीडियों की सुरुआत करते हैं लेकिन दोस्तों सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ चार मई 2020 के पंचांग के बाड़े में आज तिथी है एक आदसी नक्षत्र है उत्तरा फाल गुनी पक्च है सुकल पक्च और दिन है सोम बार आज के दिन सुर्य उद्य हो रहा है पंच बज के 37 मिनट में और सुर्यास्त है 6 बज के 58 मिनट में रितू है ग्रिस्म आज का दिन काल है 13 घंटे 20 मिनट 53 सेकेंड का महिना है वैसाख आज आपके लिए सुब समय है 11 बज के 51 मिनट से 12 बज के 44 मिनट तक और अशुभकाल सुरू होता है 12 बज के 44 मिनट से 1 बज के 38 मिनट तक और दुबारा है 3 बज के 24 मिनट से 4 बज के 18 मिनट तक राहुकाल सुरू होता है 7 बज के 17 मिनट एम से 8 बज के 57 मिनट एम तक और दिसा सूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग दोस्तों इस वीडियो के लाश्ट में आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग भाग्यशाली अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें परंतु सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और बड़े ही ध्यान से इस वीडियो को आप सुनते रहें सबसे पहला है आपका प्रेम शंबंध है दोस्तों प्रेम शंबंध के लिहाज से आज का दिन आपके लिए सामालने से काफी ज्यादा नीची रहने वाला है आज के दिन अगर आपके प्डेमी या आपके प्डेमिका से कोई गलती हो जाए तो उनके गलती को आप इग्नॉर कर दें अगर उनसे आप बहस करते हो तो आप दोनों का नोक जोक हो जाएगा और आज के दिन आपका प्डेम शंबंध खराब हो जाएगा इसलिए आज के दि आप बहस करने से बचने का प्रयास करें इसके बाद है आपका कामकाज तो कामकाज के लिहाद से भी आज का दिन आपके लिए बेहतर नहीं रहने वाला है आज के दिन से अगर आप किसी भी काम की सुरुआत करना चाहते हैं तो ऐसा कुछ आप न करें क्योंकि काम की सुरुआ करने के बाद आने वाले वक्त में आपका काम काज खराब हो जाएगा और उस काम के वजह से आपको नुकसान का शामना काफी जियादा करना पड़ेगा इसके बाद है आपका पाड़िवाडिक जीवन तो पाड़िवाडिक जीवन की लिहाज से आपका समय सामाने तोर पे सही है न जयादा बेहतर न जयादा खराब दोस्तों आज के दिन अपने घर पडिवार में अगर आप कुछ बदलाब करना चाहते हो तो बदलाब करने से पहले अपने घर वालों से अपने पडिवार वालों से आप बात कर लें और अगर आपके घर पडिवार के लोग उस बदला आपको नहीं मानते हैं तो ऐसा कुछ आप न करें अन्डे था आपके फैसले के वजह से आने वाले वक्त में आपका पाड़िवाडिक जीबन खराब हो जाएगा इसके बाद है आपका धन समपत्ती तो पैसों के लिहाद से आपका समय सामानने से काफी ज्यादा नीचे रहेगा आज के दिन अगर अपने धन संपत्ती को आप कहीं निवेस करना चाहते हो अपना पैसा आप कहीं खर्च करना चाहते हो तो अपने खर्ची पे आप कंट्रोल कर लें अन्य था आने वाले वक्त में आपके खर्चे के वजह से आपको दिक्कतों का शामना करना पड़ेगा और आपके पास पैसे ज्यादा मात्रा में नहीं रहेगा इसके बाद है आपका श्वास्त स्वास्त के लिहाद से आपका श्मय बहुत ही ज्यादा बिहतर और सांदार रहने वाला है आज के दिन आपके बोडी में उर्जा की कहीं कोई कमी नहीं रहेगी और इस वजह से आपका श काफी ज्यादा बेहतर और सांदार रहने वाला है इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने से आपका शमय बेहतर और सांदार होगा दोस्तों उपाई ये है कि आज के दिन आप मादुर्गा की पूजा करें मादुर्गा की पूजा करने से आपका समय शांदार हो जाएगा आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है दो यानि की टू और भाग्यशाली रंग है आपके लिए लाल और मैरून तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस वीडियो को आप लाइक कर दें हर जिग सेयर कर दें मिलते हैं फिर एक नए वीड अन्निवाद